नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 6 फरवरी के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? वीडियो बहुत लेट है, लेट होने की वजह देखिए मैं बिल्कुल ही ऑनेस्ट रहता हूँ, एक दिन मिलता है ठीक से सोने के लिए। वैसे तो डेली की बेसिस पे साढ़े पाँच छः घंटे की नींद भी नहीं हो पाती प्रॉपर तरीके से, तो एक संडे का दिन ऐसा होता है जिसमें सुबह भागा दौड़ी नहीं होती है तो सोता रह जाता हूँ, बहुत लेट सो सो के उठता हूँ, तो उसकी वजह से वीडियो लेट हो जाती है। एक ऐसा दिन होता है हफ्ते का जिस दिन मैं अपनी नींद का कोटा पूरा करता हूँ, इसलिए जो वीडियो भी है ये भी बहुत ज़्यादा लेट हो जाती है, तो sorry for that. But detail में आज का डेली न्यूज एनालिसिस कवर करेंगे। चूंकि संडे है तो आज एडिटोरियल नहीं आया है, तो हम लोग daily news analysis current affairs देखते हैं डिटेल में। पहली न्यूज है डीलिमिटेशन से रिलेटेड। वैसे तो मुझे लगता है कि जे एंड के के डीलिमिटेशन से रिलेटेड मुझे अलग से आपके लिए वीडियो बनानी पड़ेगी। एक बेसिक आइडिया कि डीलिमिटेशन में एक्चुअली में हो क्या रहा है वो हम यहाँ पे देखेंगे। फिर अगला, माउंट एवरेस्ट के ऊपर जो glacier है वो बहुत तेजी से मेल्ट कर रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर Chilka lake बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, इसके रिस्पेक्ट में बात करेंगे। उड़ान स्कीम के शुरू होने के बाद पिछले तीन सालों में जिन चार रूट्स पे, हर चार रूटों पे जिस पे उड़ान स्कीम शुरू हुई थी उसमें से एक ही रूट आज की डेट में सर्वाइव करता है। मतलब उड़ान स्कीम के जो रूट्स हैं वो ज्यादा सर्वाइव नहीं कर पाए हैं। क्यों नहीं सर्वाइव कर पाए हैं, इसको हम लोग यहाँ पे थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करेंगे। फिर भाई ईरान को सिविल न्यूक्लियर आप कह लो रिसर्च से रिलेटेड या कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड एक वेवर मिला है यूएस की तरफ से। ऑस्ट्रिया वियना में फिर से जीसीपीओए के ऊपर बातचीत चल रही, joint comprehensive plan of action के ऊपर। ये वो डील है जिसको ट्रंप ने हटा दिया था, इसको फिर से लाने की कोशिश की जा रही है ताकि ईरान में ओवरऑल जो न्यूक्लियर वेपन्स बनाने का जो एक जोर है इसको थोड़ा कम किया जा सके, तो इसके बारे में बात करेंगे। विंटर ओलंपिक्स बीजिंग में शुरू हो चुका है, इसके बारे में बात करेंगे। One district one product mission scheme अभी न्यूज में, इसके बारे में बात करेंगे। और आसाम से कार्गो शिप निकल के पटना से पांडु गया, मतलब वाटरवे के थ्रू यहाँ पे इंडिया बांग्लादेश के बीच में ट्रेड हो रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। तो इतनी न्यूज़ आज आप मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। If possible for you friends click the join button, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम में ये पर्टिकुलर पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी जो आपकी पढ़ाई में काफी मदद करेगी। आज का वर्ड ऑफ the day देखें तो वो है शेसाडेनफ्रूड, ठीक है, शेडनफ्रूड। हो सकता है कि मेरा प्रोनाउंसिएशन सही ना हो, मेरे प्रोनाउंसिएशन पे ना जाके इसके मतलब को समझने की कोशिश करते हैं। प्रोनाउंसिएशन आपको समझना है तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी पे जाके आप प्रोनाउंसिएशन देख सकते हो। अमेरिकन और ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन थोड़ा अलग हो सकता है, लेकिन मतलब यहाँ पे ज्यादा जरूरी है। प्रोनाउंसिएशन आपको उतना प्रैक्टिकली शायद काम ना आए, मतलब जरूर काम आता है। तो शेडनफ्रूड का मतलब ये होता है कि भाई किसी और के मिसफॉर्च्यून से खुशी लेना। तो किसी और के साथ बुरा हो गया तो हम खुश हो रहे हैं, ठीक है ना। नॉर्मल अगर केसेस में एक अच्छे इंसान का नेचर ये होना चाहिए कि भाई कोई दूसरा है तो उसके साथ अच्छा ही हो, अगर उसके साथ अच्छा हो रहा है तो हमें अच्छा लगना चाहिए और हम उससे इंस्पिरेशन लें।
अगर हम किसी दूसरे की परेशानी से खुश हो रहे हैं तो ये शेडनफ्रूड है, ठीक है ना। तो आप कह सकते हो business that drives on schadenfreude, मतलब एक ऐसा बिजनेस जो कि दूसरे के डूबने से खुश हो रहा है, ठीक है। या फिर कह लीजिए कि schadenfreude was felt by many viewers when the arrogant contestant was voted off the show. तो बिग बॉस जैसा कोई शो चल रहा है और बिग बॉस शो को बहुत सारे लोग देख रहे हैं और लोग देख रहे हैं कि उसमें एक कंटेस्टेंट है जो बहुत कंटाला है, दिमाग खराब कर रहा है, बहुत लड़ रहा है या लड़ रही है, तो एकदम से उसको वोट आउट कर दिया गया, वो निकल गई, तो लोग बड़े खुश है कि हाँ यार ये निकल गई तो बहुत अच्छा हुआ, ठीक है ना। तो दूसरे के साथ कुछ गलत हुआ तो आप खुश हो गए, तो इसको आप बोलते हैं शेडनफ्रूड की प्रॉपर्टी। चलिए अपनी पहली न्यूज को देखते हैं। Many seats redrawn in JK delimitation draft. देखिए जम्मू और कश्मीर का डीलिमिटेशन की प्रक्रिया चल रही है, यह प्रक्रिया अभी पूरी नहीं हुई है। मैं आपको कुछ इसके बारे में बेसिक फैक्ट्स बताना चाहता हूं। अगर आप देखो तो जम्मू एंड कश्मीर की जो यूनियन टेरिटरी अभी है उसमें अगर आप देखो तो पहले जो जम्मू एंड कश्मीर का स्टेट था उसमें 107 लेजिस्लेटिव असेंबली की सीटें हुआ करती थी। अब ऐसे कहा जा रहा है कि 114 लेजिस्लेटिव असेंबली की सीटें होंगी, सात सीटें बढ़ाई जा रही हैं, ठीक है भाई। अब जम्मू एंड कश्मीर में एक रीजन तो भाई जम्मू का है और दूसरा रीजन है आपका कश्मीर का। ऐसा माना जाता है कि कश्मीर में प्रिडोमिनेंटली मुस्लिम्स रहते हैं और जम्मू में प्रिडोमिनेंटली हिंदूज रहते हैं। तो जम्मू एंड कश्मीर का स्टेट दो मेजर ग्रुप्स में बटा हुआ है। अब पहले क्या था कि ये जो 107 सीटें थी जम्मू एंड कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली में, इनमें से कुछ सीटें तो आप कह लो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की थी और बाकी सीटों में से जो इंडिया के ऑक्यूपेशन के अंदर है वो 83 थी। इस 83 में अगर आप देखो तो 37 थी जम्मू के इलाके से और लगभग 46 थी कश्मीर के इलाके से। तो 37 जम्मू के इलाके से, 46 कश्मीर के इलाके से, तो टोटल कितनी हो गई 83, ठीक है भाई। लेकिन अब रीड्राफ्ट डीलिमिटेशन के बाद जो टोटल नंबर ऑफ सीटें हैं वो 107 से बढ़ा के कितनी की जा रही हैं, 107 से बढ़ा के की जा रही हैं 114, लगभग सात सीटें बढ़ाई जा रही हैं। तो जम्मू एंड कश्मीर में कितनी सीटें बढ़ाई, जम्मू की जो 37 सीटें हैं इनको किया जा रहा है 43 और कश्मीर की जो 46 सीटें किया जा रहा है इसको किया जा रहा है 47। मतलब इस डीलिमिटेशन के प्रोसेस में टोटल जो सात सीटें बढ़ रही हैं जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, उन सात सीटों में से छह दी जा रही हैं जम्मू के इलाके को और एक दी जा रही है कश्मीर के इलाके को। तो इस रीड्रॉल के बाद ऐसा कहा जा रहा है कि जम्मू के पास टोटल नंबर ऑफ सीटें union territory of Jammu and Kashmir की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में होंगी 43 और कश्मीर के पास कितनी होंगी 47 और ये टोटल कितनी हो गई आपकी 90। ठीक है, अगर डीलिमिटेशन की एक्सरसाइज इस प्रकार से पूरी होती है, अभी फाइनलाइज नहीं हुई है डीलिमिटेशन की एक्सरसाइज, लेकिन ओवरऑल सीटों का ये आप कह लो हिसाब होने वाला है। ये न्यूज नहीं है यहाँ पे, न्यूज यहाँ पे कुछ और है। देखिए डीलिमिटेशन में बहुत सी चीजें होती हैं। डीलिमिटेशन में एक तो यह डिसाइड किया जाता है कि एक पर्टिकुलर स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली में कितनी सीटें होंगी। तो पहली कितने थी, बाद में कितनी हुई, जम्मू के रीजन को कितनी, कश्मीर की रीजन कितनी, ये तो मैंने आपको बता दिया। ओवरऑल ये जो टोटल सीटें छह बढ़ाई जा रही हैं जम्मू के इलाके में और एक बढ़ाई जा रही कश्मीर के इलाके में, इससे हो ये रहा है कि पहले सेंटर ऑफ पावर होता था कश्मीर वैली, क्योंकि कश्मीर वैली के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टी ज्यादा खींच के लेके जाएगी वो जम्मू एंड कश्मीर की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में मेजॉरिटी में सरकार बना लेगी और फिर वो अपने हिसाब से पॉलिसी बना सकती है। लेकिन अब अगर आप जम्मू के इलाके में ज्यादा रिप्रेजेंटेशन दे दोगे, ओवरऑल 90 सीटों में 43 जम्मू की हैं, 47 कश्मीर की हैं, तो ओवरऑल जम्मू के इलाके में भी जो मेजॉरिटी पार्टी है वो जम्मू एंड कश्मीर की पॉलिटिक्स में काफी मेजर रोल प्ले करेगी। इसीलिए कश्मीर बेस्ड पार्टीज इस पर्टिकुलर स्टेप को क्रिटिसाइज कर रही हैं, कह रही हैं कि भैया केंद्र की सरकार जम्मू को ज्यादा सीटें अलॉट करके ओवरऑल कश्मीर की पॉलिटिकल पार्टीज के इन्फ्लुएंस को कम करना चाहती है। एक तो ये न्यूज हो गई। दूसरा यहां पे जो बेसिकली न्यूज अभी निकली वो ये निकली है कि भाई जेएंडके के डीलिमिटेशन कमीशन ने एक फ्रेश इंटरिम रिपोर्ट निकाली है। इस जेएंडके के डीलिमिटेशन कमीशन में कुछ एसोसिएट मेंबर्स हैं। इन एसोसिएट मेंबर्स में तीन member of parliament National Conference party के कश्मीर वैली से, दो बीजेपी के एमपीज, तो बेसिकली दो बीजेपी के एमपीज और तीन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, तो पांच मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो कि जम्मू एंड कश्मीर से इलेक्ट होके लोकसभा में गए हैं, वो ओवरऑल जेएंडके डिलिमिटेशन कमीशन के काम को देख रहे हैं। अब यहां पे कश्मीर के अंदर ओवरऑल कॉन्स्टिट्यूएंसीज का विड्रॉवल हो रहा है। अब आप बोलोगे ये क्या है, तो किसी भी स्टेट के अंदर या यूनियन टेरिटरी के अंदर अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है। कॉन्स्टिट्यूशन में एक पर्टिकुलर इलाका होता है और उस इलाके से एक पर्टिकुलर पर्सन इलेक्ट होता है। अब ये इलाके यहां पे बदले जा रहे हैं, ठीक है। तो पहले हब्बा कादल करके एक असेंबली हुआ करती थी जम्मू एंड कश्मीर में, इसको तीन अलग-अलग सीटों में तोड़ा जा रहा है। और ऐसा बोला जाता है कि इस हब्बा कादल असेंबली सेगमेंट में एक समय पे कश्मीरी पंडित वोटर्स ज्यादा थे, हालांकि बाद में कश्मीरी पंडित को कश्मीर से भगा दिया गया धर्म के नाम पे, तो अब ज्यादा बचे नहीं है वहां पे कश्मीरी पंडित। उसके बाद अगर आप देखो तो भाई नॉर्थ कश्मीर में आप कह लो मर्जर हो रहा है कॉन्स्टिट्यूएंसीज का, सेंट्रल कश्मीर में भी मर्जर हो रहा है, ओके। कुंजेर इलाके को एक नई कॉन्स्टिट्यूएंसी में बदला जा रहा है और संग्राम नाम की जो अभी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसको नॉर्थ कश्मीर की एक एग्जिस्टिंग कॉन्स्टिट्यूएंसी में मिलाया जा रहा है। देखिए अब कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी किसमें मिलाई जा रही, किसको तोड़ा जा रहा है, इसमें हम ज्यादा नहीं घुसेंगे। क्यों नहीं घुसेंगे? क्योंकि रेलेवेंट नहीं है। कश्मीर के अंदर जो लोग रहते हैं उनके लिए चीजें थोड़ी सी रेलेवेंट हो सकती हैं, क्योंकि उनके ऊपर इसका प्रैक्टिकल इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है ना। क्योंकि जब कॉन्स्टिट्यूएंसी बांट दी जाएंगी तो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शन होगा, कॉन्स्टिट्यूएंसी का ओवरऑल इलाका बदल जाएगा। ये डिलिमिटेशन यहां पे हो रहा है।
और इस डिलिमिटेशन के अगेंस्ट बात कर रही है कश्मीर की लोकल पॉलिटिकल पार्टीज। ठीक है, तो इसकी अभी एक ड्राफ्ट रिपोर्ट सबमिट की गई है। इस ड्राफ्ट रिपोर्ट पे अगर किसी को प्रॉब्लम है तो वो अपनी शिकायत को दर्ज कर सकता है up to a certain limit. Okay, कुल मिला के देखा जाए तो इस असेंबली की डीलिमिटेशन से ही कश्मीर की पार्टीज को प्रॉब्लम है। वो अभी तक यही चिल्ला रहे हैं कि भाई 5 अगस्त 2019 को ये जो आपने आर्टिकल 370 एब्रोगेट किया था, ये एब्रोगेशन गलत है, इस एब्रोगेशन को हटाओ, जम्मू एंड कश्मीर का स्टेट का दर्जा दो। केंद्र की सरकार बोल चुकी है कि भाई जम्मू एंड कश्मीर को स्टेट का दर्जा मिलेगा, लेकिन ये स्टेट का दर्जा स्पेशल स्टेटस वाला नहीं होगा, आर्टिकल 370 वाला। ठीक है, तो एक न्यूज निकल के आई GS paper two government policies and issues arising out of implementation और डीलिमिटेशन में आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है ODOP mission of centre takes a giant technology boost. देखिए वेस्ट जैंतिया हिल्स नाम का जो इलाका है मेघालय में, वहाँ पे एक first of kind fly off event हुआ। फ्लाई ऑफ इवेंट मतलब कुछ उड़ रहा है, तो क्या उड़ रहा है? तो drone unmanned aerial vehicle technology के थ्रू सामान को वेस्ट जैंतिया हिल्स से उठा के दूसरी जगह पे पहुंचाना। देखिए आप जानते हो कि नॉर्थ ईस्ट का इलाका पहाड़ी इलाका है और पहाड़ी इलाकों में एक बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम होती है वो होती है एक्सेसिबिलिटी की। सामान को और लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना मुश्किल है, पहाड़ों के बीच से काट के रास्ते बनाना, ठीक है ना, बहुत बड़े-बड़े ट्रक्स और कह सकते हो लॉजिस्टिकल व्हीकल्स वहाँ पर चल नहीं सकते। तो कुल मिला के इस वेस्ट जैंतिया हिल में एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, यहाँ पे पाए जाते हैं Lakadong टर्मरिक फार्मर्स। ये जो Lakadong टर्मरिक फार्मर्स है, टर्मरिक की खेती करते हैं, हल्दी की खेती करते हैं, और इस हल्दी की खेती तो हल्दी उगाई, अब उस उगाई हुई हल्दी को बाकी देश में भेजना, ओवरऑल मार्केट्स तक पहुंचाना, ये एक बहुत बड़ा इशू है। प्लस इन हल्दी के फार्मर्स तक प्रॉपर इनपुट्स पहुंचाना, ये एक बहुत बड़ा इशू है। इस इशू को सॉर्ट आउट करने के लिए एक इनिशिएटिव है one district one product initiative. ये department of promotion of industry and internal trade, ministry of commerce और इंडस्ट्री के नीचे जो काम कराता है वो चला रहा है। तो इस particular one district one product initiative के अंदर Lakadong टर्मरिक को आइडेंटिफाई किया गया है, ठीक है भाई। और इस टर्मरिक को आइडेंटिफाई करने से क्या होगा कि भाई टर्मरिक की कनेक्टिविटी, मतलब टर्मरिक के फार्मर्स, तो टर्मरिक के फार्मर्स तक चीजें पहुँच जाएँ और टर्मरिक एंड प्रोडक्ट जो है वो मार्केट तक पहुँच जाए, ये एक चैलेंज है। इस चैलेंज को यहाँ पे पूरा करना जरूरी है, इसीलिए Lakadong टर्मरिक उगाने वाले फार्मर्स को यहाँ पे मदद दी जा रही है under one district one product scheme. अब आपको समझना पड़ेगा कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये कंसेप्ट कहाँ से आया है। मैं आपको बता दूँ कि ये एक जापानीज बिजनेस डेवलपमेंट कंसेप्ट है जो कि 1979 में जापान में जिसका उदय हुआ और पूरी दुनिया में फेमस हुआ है। कंसेप्ट क्या है कि किसी एक पर्टिकुलर इलाके के एक कॉम्पिटिटिव स्टेपल प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करो, उसको उगाने में पूरा सपोर्ट दो उसके फार्मर्स को, उसकी भाई न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन को और ओवरऑल उसकी एंड यूज को और ज्यादा कॉम्पिटिटिव बनाओ और फाइनली उसकी सेल्स को पुश करो डोमेस्टिक कंट्रीज में और इंटरनेशनली।
इससे होगा क्या कि वो जो प्रोडक्ट है एक ब्रांड बन जाएगा और ब्रांड को बेचना यहाँ पे आसान होता है। तो ये जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है, ये हमारे देश के और स्टेट्स में भी लागू किया जा सकता है। यूपी ने तो पूरी की पूरी एक स्कीम चालू की थी, तो ये बिजनेस डेवलपमेंट कंसेप्ट है जापान का, और इससे प्रोडक्शन को ऑप्टिमाइज किया जाता है, प्रोडक्टिविटी इनकम को बढ़ाया जाता है, प्रिजर्वेशन किया जाता है लोकल क्राफ्ट का, आर्ट का प्रमोशन, प्रोडक्ट क्वालिटी में इंप्रूवमेंट वगैरह वगैरह चीजें यहाँ पे होती हैं। ओडीओपी प्रोग्राम के इनिशियल फेज में 106 प्रोडक्ट्स को आइडेंटिफाई किया 103 डिस्ट्रिक्ट अक्रॉस 27 स्टेट से, ठीक है। स्टेट एक्सपोर्ट प्रमोशन कमेटी और डिस्ट्रिक्ट एक्सपोर्ट प्रमोशन कमेटी बनाई गई है सारे स्टेट्स और डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ इंडिया में, एक वेस्ट बंगाल को छोड़ के, इस particular one district one product scheme को इंप्लीमेंट करने के लिए। और इसी स्कीम के अंदर वेस्ट जैंतिया हिल के Lakadong टर्मरिक फार्मर्स को भी यहाँ पे मदद दी जा रही है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ने अग्नि मिशन के साथ भी यहाँ पे पार्टनरशिप की है। ये one of the nine technology mission है prime minister science technology and innovation advisory council के अंदर, जिसमें इंडिया की इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज के मदद से Lakadong टर्मरिक को उगाने के लिए एंड टू एंड प्रोसेसिंग में मदद दी जाएगी। ओवरऑल पेलोड ड्रोन्स की मदद से जो टर्मरिक है एंड यूज प्रोडक्ट उसको मार्केट्स तक पहुंचाया जाएगा बड़ी क्वांटिटीज में और आप कह लो अफोर्डेबल प्राइसेस पे, ताकि जो फार्मर्स यहाँ पे टर्मरिक उगा रहे हैं उनको मदद मिले। अच्छा, एक और चीज मैं आपको बता दूं कि ये जो Lakadong टर्मरिक है ना, इसके अंदर जो करक्यूमिन कंटेंट होता है वो होता है सात से नौ परसेंट। नॉर्मल जो हल्दी होती है उसमें जो करक्यूमिन कंटेंट होता है वो लगभग तीन परसेंट के लगभग का होता है, बट इस पर्टिकुलर टर्मरिक में सात से नौ परसेंट का करक्यूमिन कंटेंट होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि मैं आपको बता दूं, India is one of the largest, actually largest producer and exporter of turmeric in the world. 2019 के हिसाब से, अपेडा के डाटा के हिसाब से, agriculture processing export development authority के हिसाब से, इंडिया दुनिया में सबसे ज्यादा टर्मरिक पैदा करता है और इंडिया दुनिया में सबसे ज्यादा टर्मरिक को एक्सपोर्ट करता है। 2018 में अगर आप देखो तो हमने 236.5 मिलियन डॉलर्स की टर्मरिक एक्सपोर्ट की है। 2017 में हमने एक्सपोर्ट की थी 182.53 मिलियन डॉलर्स की। टर्मरिक एक पॉजिटिव क्रॉप है, इसकी बहुत सारी हीलिंग प्रॉपर्टीज होती हैं। आपको, आपको सुनने में आया होगा कि भाई जो आपकी हल्दी होती है उसको दूध में मिला के पी लो, खाने में हल्दी डालो, हेल्दी बोला जाता है इसको, हेल्थ इंप्रूव करता है। वीको टर्मरिक मतलब इसकी हीलिंग प्रॉपर्टीज भी हैं। कई मेडिकल प्रोडक्ट्स को बनाने में टर्मरिक का इस्तेमाल किया जाता है और टर्मरिक को उगाने में ज्यादा पानी नहीं लगता है। तो एक पॉजिटिव क्रॉप है ओवरऑल देखा जाए इकोलॉजिकली और हेल्थ के पर्सपेक्टिव से। अब भले ही इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा टर्मरिक का प्रोड्यूसर, उसके बावजूद हम टर्मरिक इंपोर्ट करते हैं। क्यों इंपोर्ट करते हैं? क्योंकि हमारे यहाँ के कुछ जो प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज, फूड इंडस्ट्रीज के लोग हैं, उनको ऐसी टर्मरिक चाहिए जिसमें करक्यूमिन कंटेंट ज्यादा है और ओलियोरेजिन ज्यादा है। इस कंटेक्स्ट में देखा जाए तो हम अपने इंपोर्ट बिल को भी कम कर सकते हैं। अगर वेस्ट जंतिया हिल्स की Lakadong टर्मरिक को हमारी देश की प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज इस्तेमाल करने लगे, चूंकि इसमें करक्यूमिन कंटेंट अच्छा खासा सात से नौ परसेंट है, तो हो सकता है आगे आने वाले समय में हमें हल्दी को बाहर से इंपोर्ट ना करना पड़े।
ठीक है भाई, तो इस कंटेक्स्ट में भी जो Lakadong टर्मरिक है इसको यूएवी ड्रोन टेक्नोलॉजी का एक्सेस अवेलेबल करवाना जरूरी है। और फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी बोला जाता है इसको। फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी मतलब कि ओवरऑल रिमोट में रहने वाले, रिमोट रीजन्स में खेती बाड़ी करने वाले लोगों को फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी मिल गई। एक कह लो कि state of the art transport की टेक्नोलॉजी मिल गई जिससे वो अपने प्रोडक्ट्स को मेन मार्केट्स तक पहुंचा रहे हैं। और ये कह सकते हो कि this is some sort of industrial revolution 4.0 इन इलाकों के लिए। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 का ये एक फैसेट कह सकते हो आप इसे। ठीक है, तो ये जो फ्लाई ऑफ इवेंट है ये ओडीओपी इनिशिएटिव को बढ़ाएगा, Lakadong टर्मरिक की खेती को बढ़ाएगा, हमारी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को एक पुश देगा। पिछले साल अप्रैल में, अप्रैल 2021 में ये जो one district one product team थी, इसने लगभग 13,136 स्लाइस्ड और ड्राइड Lakadong टर्मरिक का कॉन्ट्रैक्ट एक लार्ज फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को दिलवाया था केरला एर्नाकुलम में। तो ऑलरेडी ओडीओपी स्कीम के अंदर इस पर्टिकुलर टर्मरिक को पुश दिया जा रहा है और अब इसकी फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी भी यहाँ पे दी जा रही है। ओडीओपी इनिशिएटिव के अंदर Lakadong टर्मरिक के फार्मर्स को ऑलरेडी बेनिफिट मिलना शुरू हो चुका है। 2021 में ये टर्मरिक 150 रुपए प्रति केजी पे बिक रही थी, 2022 में इसका दाम 170 रुपए प्रति केजी तक पहुंच चुका है। तो आगे आने वाले समय में फार्मर्स के लिए यहाँ पे स्कोप बहुत ज्यादा है, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। प्लस कुछ स्टैटिस्टिक्स, हमारे union minister for agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar ने राज्यसभा में बताया कि इंडिया दुनिया की 78% टर्मरिक पैदा करता है। ओके, 2018-19 में जो टर्मरिक का प्रोडक्शन था इंडिया के अंदर था वो था three lakh eighty nine thousand tons. Area turmeric के अंदर कितना था? Two lakh forty six thousand hectares. और प्रोडक्टिविटी कितनी थी टर्मरिक की? पर हेक्टेयर हम 5646 किलो लगभग टर्मरिक उगा पा रहे हैं। ये कुछ बड़े इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, लिख लीजिए, काम आएंगे। जीएस पेपर 1 और जीएस पेपर 2 में चीज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है कि भैया इंडिया में जो जितने भी उड़ान के रूट्स आइडेंटिफाई किए गए थे उसमें से अभी एक ही फंक्शनल है, हर चार में केवल एक रूट फंक्शनल है। उड़ान क्या है? उड़े देश का आम नागरिक। लगभग 5 साल पहले इस पर्टिकुलर स्कीम को हमारे प्रधानमंत्री जी ने शुरू किया था। इसको आरसीएस भी बोला जाता है, रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम भी बोला जाता है। जो मेजर शहर थे वो तो भाई देखो फ्लाइट से और एरोप्लेन से जुड़े हुए हैं, लेकिन हमारे देश के जो आप कह सकते हो माइनर शहर हैं, टायर 2 शहर हो गए, टायर 3 शहर हो गए, इनमें एयर कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए उड़ान और आरसीएस स्कीम की बात की गई थी। तो देखिए 94 जो रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम उड़ान के अंदर जो रूट आइडेंटिफाई किए थे, आप देखो तो 30/11/2021 तक स्कीम का बेनिफिट था। अब 30/11/2021 तक आप देखो तो केवल 22 रूट्स ऑपरेशनल है, बाकी रूट ऑपरेशनल ही नहीं है। इसकी बहुत सी वजह है। एक बड़ी वजह कोविड नाइनटीन पैंडेमिक है। स्कीम शुरू हो ही रही थी कि कोरोना यहां पे फैलना शुरू हो गया। इस पर्टिकुलर स्कीम में क्या बोला गया था कि भाई एक पर्टिकुलर कंपनी जो कि उड़ान स्कीम के अंदर सरकारी बेनिफिट ले रही है, वो टोटल एक लेग की 50% जो फ्लाइट टिकट है ना, उनका जो फेयर है, अगर एक घंटे तक की फ्लाइट है तो ढाई हजार रुपए पर सीट ही चार्ज कर सकता है।
और जितना भी एक्स्ट्रा खर्चा होगा वो वायबिलिटी गैप फंडिंग में सरकार उस पर्टिकुलर एयरलाइन को देगी। तो टायर टू और टायर थ्री सिटीज को जोड़ने के लिए जो मेन रूट चालू किए गए थे यहाँ पे, वहाँ पे इस उड़ान स्कीम का बेनिफिट दिया जा रहा था। इस स्कीम का टारगेट यह था कि वह हम तीन साल तक सब्सिडी देंगे और इस तीन साल के पीरियड के अंदर ये जो कॉमर्शियल एयरलाइंस हैं ये खुद काबिल हो जाएँगी कि अपने खुद के पैसे से, अपने खुद के आप कह लो ओवरऑल टिकटों से जो भी ये पैसा चार्ज करते हैं उससे अपने आप को सस्टेन कर लेंगे। तीन साल के बाद यहाँ पे वायबिलिटी गैप फंडिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, सस्टेनेबिलिटी ऑफ ऑपरेशन आ जाएगा। लेकिन देखिए ऐसा हुआ नहीं है यहाँ पे। ओवरऑल 94 में से केवल 22 ही रूट्स ऑपरेशनल है, बाकी रूटों पे फ्लाइट चली नहीं है। अभी रिसेंटली हुआ यह है कि हैदराबाद बेस्ड एक एयरलाइन है ट्रू जेट, और ये ट्रू जेट एयरलाइन कुछ और वजहों से भी न्यूज में रही है। ये एक साउथ इंडिया के बहुत बड़े स्टार हैं, इनका नाम शायद रामचरण तेजा है। अभी इनकी एक मूवी भी आ रही है आर आर आर. तो ये पर्टिकुलर ट्रू जेट एयरलाइंस इसलिए भी न्यूज में थी क्योंकि ये इस एक्टर ने इस पर्टिकुलर न्यू एयरलाइंस में कुछ पैसे वगैरह स्पेंड किए थे। अब ये जो ट्रू जेट एयरलाइन है इसने regional connectivity scheme Udan scheme के अंदर बेनिफिट लिया है। ओके, अब जब स्कीम का वायबिलिटी गैप फंडिंग से पैसे जाने का समय जब खत्म हो गया तो इस ट्रू जेट एयरलाइन सरकार के पास गई और बोला कि भाई कुछ समय के लिए आप ये जो सब्सिडी दे रहे थे वायबिलिटी गैप फंडिंग के थ्रू इसको बढ़ा दीजिए। सरकार ने वैसे तो मना कर दिया है, लेकिन सरकार ने बोला कि ठीक है भाई एक साल के लिए कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देंगे। ये बेनिफिट पार्किंग चार्जेस में, लैंडिंग चार्जेस में, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस में, रूट नेविगेशन और फैसिलिटेशन चार्जेस में डिस्काउंट बेसिस पे दिए जाएँगे। समझ गए? तो कुल मिला के अभी भी एविएशन सेक्टर पूरी तरीके से उभरा नहीं है इंडिया के अंदर, उसकी बहुत सी वजह है। एक वजह तो भाई देखो कॉमन वजह आप कोरोना का पैंडेमिक लिख सकते हो। दूसरा आप कह सकते हो कि भाई छोटे जो रूट्स हैं उनको कनेक्ट करने के लिए आप कह लो कभी-कभी छोटे प्लेनों की जरूरत होती है, स्मॉलर प्लेन्स, वो ज्यादा नहीं है। मेंटेनेंस इश्यूज में अच्छा खासा खर्चा होता है। Airline business low yield business है, ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत ज्यादा हाई है। अगर आप देखो तो एयरलाइन के अंदर खचाखच भर के लेके जाते हैं पैसेंजर्स को। रीजन ये है कि भाई कम अगर पैसों में आपको एक पैसेंजर को फ्लाइट का मजा देना है, मतलब फ्लाइट की कन्वीनियबिलिटी देनी है, तो एक फ्लाइट में जितने ज्यादा पैसेंजर्स को आप खचाखच भरोगे उतना ही ज्यादा वो फ्लाइट आप कह सकते हो सस्टेनेबल हो पाएगी। तो कोरोना के पैंडेमिक में हर जगह पे सोशल डिस्टेंसिंग की बात हो रही थी, लेकिन फ्लाइट के अंदर तीन साथी बैठते हैं, भले ही बीच वाले को पीपीटी किट पूरी पहना दी जाती है, वो एक अलग चीज है। समझ गए? तो कुल मिला के कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के समय पे ये जो एयरलाइन का बिजनेस है, लो यील्ड बिजनेस है, हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट इसमें लगती है। इस रिस्पेक्ट में उड़े देश का आम नागरिक स्कीम जितना एक्सपेक्ट किया गया था उतनी तेजी से टेक ऑफ नहीं किए। हाँ, लिमिटेड बेनिफिट्स तो भाई देखिए हमको देखने को मिले। अभी चौरानवे रूट में से 22 रूट्स ऑपरेशनल है और कुछ फैसिलिटीज यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक साल के लिए एक्सटेंड की। ठीक है, जीएस पेपर थ्री इंफ्रास्ट्रक्चर एयरवेज में न्यूज आपको काम आएगी। फिर ये न्यूज है कि भाई cargo ship sails from Patna to Pandu.
देखिए, इस न्यूज को शुरू करने से पहले पहले आप कुछ रूट देख लो। एक तो नेशनल वाटरवे रूट ये है, ये हमारी वेस्ट बंगाल में ऐसे नजर आ रहा है। एक नेशनल वाटरवे टू है ये, जो भैया आपका आसाम, अरुणाचल, ये आपका नॉर्थ ईस्ट में नजर आ रहा है। और ये जो बीच में येलो येलो रंग के डॉट्स दिख रहे हैं ना, लाइनें दिख रही हैं आपको, ये है भाई आईबीपी रूट, मतलब Indo Bangladesh protocol route. Basically Indo Bangladesh protocol route को पहली बात तो नेशनल वाटरवे वन और नेशनल वाटरवे टू के साथ जोड़ा गया है। तो आगे आने वाले समय में इन रूटों के थ्रू एक तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो बायलेटरल ट्रेड है वो रोड और रेलवे छोड़ के वाटरवे के थ्रू शुरू होगा। प्लस अगर मान लो कि हमें वेस्ट बंगाल से कुछ सामान नॉर्थ ईस्ट में पहुंचाना है तो हम लोग रोड या रेलवेज का इस्तेमाल ना करके इन वाटरवेज को इस्तेमाल करेंगे जो कि कनेक्टेड हैं इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट से। ये जो इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट है एक वाटर ट्रांजिट और ट्रेड प्रोटोकॉल है जो कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एग्जिस्ट करता है। इसके लिए बहुत इंडिविजुअल प्रोटोकॉल रूट बनाए गए हैं, कोलकाता पांडु, कोलकाता पांडु बांग्लादेश में, कोलकाता करीमगंज, कोलकाता करीमगंज आपका बांग्लादेश में। पोर्ट ऑफ कॉल बनाए गए हैं, ये port of call Indian side पे हल्दिया, कोलकाता, पांडु, करीमगंज में है और आप कह लो कि बांग्लादेश साइड में नारायणगंज, खुलना, मोंगला में है। पोर्ट ऑफ कॉल होता है जहां पे शिप्स कुछ समय के लिए रुकते हैं, सप्लाईज, रिपेयर्स वगैरह होते हैं। तो अभी हुआ क्या है, न्यूज क्यों है, न्यूज ये है कि भाई एक कार्गो वेसल है एमवी लाल बहादुर शास्त्री, इसमें 200 मैट्रिक टन फूड ग्रेन्स भरे गए और ये 2350 किलोमीटर के वाटर वे के थ्रू होती हुई क्या हुआ कि रिवर गंगा से रिवर ब्रह्मपुत्रा में गई और उसके बाद बांग्लादेश के आईबीपीआर का इसने इस्तेमाल किया, मतलब इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट का इसने यहां पे इस्तेमाल किया। इस वेसल ने अपनी जर्नी शुरू की पटना से, ठीक है ना, 200 metric ton of food grains ये कैरी कर रहे थे, ठीक है। पांडु पहुंचे ये गुवाहाटी में, ओके, ये पांडु इंडिया में, मैंने शायद पहले बांग्लादेश बोल दिया, और उसके बाद ये जाएंगे बांग्लादेश के अंदर। तो ये वेसल शुरू कहां से हुआ, पटना से, पटना से 200 मैट्रिक टन फूड ग्रेन्स लेके फिर गुवाहाटी पांडु में जाएगा, उसके बाद बांग्लादेश में जाएगा। जो भी फूड ग्रेन्स वगैरह पांडु गुवाहाटी में उतारने होंगे उतार लिए जाएंगे, फिर बांग्लादेश इसको लेके जाया जाएगा। तो शुरुआत इस जर्नी की कहां से हुई है, नेशनल वाटर वर्म वे से हुई। ये भागलपुर, मनिहारी, साहिबगंज, फरक्का, त्रिवेणी, कोलकाता, हल्दिया, हेमनगर होते हुए फिर इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट से जुड़ेगा, खुलना, नारायणगंज, सिराजगंज, चिलमारी होते हुए फिर नेशनल वाटरवे टू के थ्रू जुड़ेगा और टोटल डिस्टेंस कितना कवर करेगा, 2350 किलोमीटर का। तो इस नेशनल वाटर वे वन के थ्रू हम अपना बांग्लादेश के साथ भी ट्रेड बढ़ा सकते हैं और फिर बांग्लादेश के इंडो प्रोटोकॉल बांग्लादेश रूट को इस्तेमाल करके यही कार्गो इसी पानी के थ्रू कहां पहुंच जाएगा, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पहुंच जाएगा। तो केवल नॉर्थ ईस्ट इंडिया के थ्रू एयर का, लैंड का और रेल का रूट नहीं है, अब एक वाटर वे का भी रूट यहां पे खुल गया है, जो कि एक बहुत अच्छी चीज है और इकोलॉजिकल फ्रेंडली चीज है, जो कि वाटर वे सबसे ज्यादा सस्ते होते हैं और सबसे कम पॉल्यूशन कॉज करते हैं। और ये जो पूरा का पूरा प्लान है, it is a part of Act East policy of prime minister, ठीक है ना।
तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंदर नेशनल वाटरवे वन को, टू को इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट के साथ जोड़ना ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। तो एक एम्बिशियस जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट शुरू किया गया था चार हजार छह सौ करोड़ से, जिसके चलते national waterway one river Ganga को यहाँ पे डेवलप किया गया, जिसमें 2000 टन तक के वेसल आपके चल सकते हैं। Inland waterway authority of India इस प्रकार के रूट्स को डेवलप कर रही है। अगर आप देखो तो national water one one, national waterway two और नेशनल वाटरवे 16 जो कि रिवर बराक पे है, इसको इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट से जोड़ना, इसके लिए ऑलरेडी दोनों कंट्रीज के बीच में एग्रीमेंट हो चुका है। ओवरऑल अगर आप देखो तो इसमें सिराजगंज दैखोवा और आशुगंज जाकीगंज रूट को डेवलप करने के लिए तीन सौ पांच दशमलव चौरासी करोड़ रुपए लगेगा, जिसमें 80% खर्चा इंडिया दिखाएगा, 20% खर्चा बांग्लादेश उठाएगा। होगा क्या इसमें? तो भाई जो भी पानी है रिवर का, उसकी जो डेप्थ है उसको ड्रेज किया जाएगा, उसकी खुदाई की जाएगी। देखिए समझिए, जब तक पानी गहरा नहीं है तब तक भारी वेसल्स उस पानी में नहीं चल सकते। क्योंकि वेसल भारी होगा तो काफी हद तक पानी के अंदर जाएगा और पानी की बेस डेप्थ को छू सकता है। तो वाटरवे गहरे होने जरूरी है। इस गहरे होने के लिए जमीन की ड्रेजिंग करनी जरूरी है और ये ड्रेजिंग का कन, आप कह लो कॉन्ट्रैक्ट 2019 से लेकर 2026 तक का दिया जा सकता है, दिया जा चुका है। इस प्रोजेक्ट में इंडिया का भी बेनिफिट है और बांग्लादेश का भी बेनिफिट है। इंडिया का बेनिफिट थोड़ा ज्यादा बोलूंगा मैं, इसलिए इंडिया कॉस्ट भी यहाँ पे ज्यादा उठा रहा है, क्योंकि यहाँ पे हम अपने मेन लैंड इंडिया को नॉर्थ ईस्ट के साथ जोड़ रहे हैं पानी के रास्ते के थ्रू। ओके, जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है भाई 2022 विंटर ओलंपिक्स, इसको बीजिंग 2022 भी बोला जाता है। तो ये चाइना के यांकिंग डिस्ट्रिक्ट, चोगली डिस्ट्रिक्ट और बीजिंग सिटी में हो रहे हैं। 4 फरवरी को ऑफिशियली ओपन हुए, प्रिलिमिनरी इवेंट 2 फरवरी को शुरू हो गए थे। बीजिंग विंटर ओलंपिक्स को होस्ट करेगा ये जुलाई 2015 में डिसाइड हो गया था। 128 इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सेशन जो हुआ था कुआलालंपुर में, वहां पे चाइना पहली बार विंटर ओलंपिक्स को होस्ट कर रहा है। इससे पहले एक बार चाइना ओलंपिक्स होस्ट कर चुका है, वो समर ओलंपिक्स था। समर ओलंपिक्स एक्चुअली में मेन ओलंपिक्स होता है और विंटर ओलंपिक्स में जो डिसेबल्ड पर्सन होते हैं उनके कॉम्पिटिशंस होते हैं। तो समर ओलंपिक्स 2008 में होस्ट किया था चाइना ने और विंटर ओलंपिक्स यहां पे 2022 में होस्ट कर रहा है चाइना। ठीक है ना भाई। ओवरऑल लास्ट तीन कंसेक्यूटिव ओलंपिक्स ईस्ट एशिया में हुए। 2018 का विंटर ओलंपिक्स प्योंगचांग साउथ कोरिया में हुआ था। प्योंगयांग, सॉरी प्योंगयांग आपका वहां पे है, नॉर्थ कोरिया में, प्योंगचांग है साउथ कोरिया में। 2020 का समर ओलंपिक्स टोक्यो जापान में हुआ था और यहाँ पे 2022 का विंटर ओलंपिक्स कहां पे हो रहा है? चाइना। हालांकि 2020 का समर ओलंपिक्स 2021 में कंडक्ट हुआ है टोक्यो में, ऑब्वियस सी बात है कोरोना की वजह से। बीजिंग पहली सिटी होगी दुनिया में जिसने समर और विंटर ओलंपिक्स दोनों को यहां पे होस्ट किया। तो 2008 समर ओलंपिक्स के समय पे जो इंडोर वेन्यूज और स्टेडियम्स बनाए गए थे उसको यहां पे चाइना ने यूटिलाइज कर लिया है विंटर ओलंपिक्स को होस्ट करने के लिए। ठीक है ना। 2022 के विंटर ओलंपिक्स में बहुत सारी कंट्रोवर्सीज उठाई गई हैं। चाइना की ह्यूमन राइट्स वॉयलेशंस के ऊपर ध्यान देने की कोशिश की गई है, उइगुर जेनोसाइड की बात की गई है, गेम्स को बॉयकॉट किया गया डिप्लोमेटिकली। ठीक है ना।
हेल्थ प्रोटोकॉल्स यहाँ पे इंप्लीमेंट किए गए थे कि इस गेम्स को किसी तरीके से ऑब्स्ट्रक्ट ना किया जाए। इस पर्टिकुलर आप कह लो जो गेम्स का बजट है विंटर ओलंपिक्स बीजिंग का, वो 3.9 बिलियन डॉलर है। जब 2008 के समर ओलंपिक्स हुए तो उस समय बजट 43 बिलियन डॉलर्स था। 2022 के विंटर ओलंपिक्स में 109 इवेंट्स 15 डिसिप्लिन्स में किए जा रहे हैं, सात स्पोर्टों में। यहाँ पे कुछ नए सात मेडल इवेंट्स जोड़े गए हैं, जिसमें मेंस और women's big air free styles है, वुमेन्स मोनोबॉब है, मिक्स्ड टीम कंपटीशन है, फ्री स्टाइल स्कीइंग एरियल्स में स्की जंपिंग है, स्नोबोर्ड क्रॉस है। उतना देखिए जरूरी है नहीं है, ठीक है ना। स्की जंपिंग और मोनोबॉब रेस की यहाँ पे फोटो बना रखी। जीएस पेपर वन स्पोर्ट्स में न्यूज आपको काम आएगी। फिर भाई यूएस ने यहाँ पे ईरान को कुछ सैंक्शंस ग्रांट किए। अब ये कौन से सैंक्शंस हैं, देखिए समझिए। Joint comprehensive plan of action को यहाँ पे फिर से लाने की कोशिश की जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप ने 2018 के लगभग joint comprehensive plan of action को हटा दिया था, लेकिन 2020 तक सिविल न्यूक्लियर एनर्जी से रिलेटेड वेवर डोनाल्ड ट्रंप ने भी दे रखा था ईरान को। सिविल न्यूक्लियर वेवर क्या है देखिए, और वही वेवर यहाँ पे बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने भी दिया है। बात यहाँ पे यह है कि देखिए दो ये कुछ यूएस निगोशिएटर्स और ईरान के निगोशिएटर्स पहुँचे हैं वियना में, और वियना में शायद ये पता चलेगा कि जेसीपीओए फिर से आएगा कि नहीं आएगा, joint comprehensive plan of action, जिसके चलते ईरान को यह बोला जाएगा कि भाई तुम्हारे ऊपर से हम क्रिपलिंग सैंक्शंस हटा ले रहे हैं, तुम न्यूक्लियर एनर्जी को डेवलप नहीं करोगे। ठीक है भाई, तो ओवरऑल ये जो सैंक्शंस वेवर दिया है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने, इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि जो फॉरेन कंट्रीज हैं वो ईरान के सिविल न्यूक्लियर सेक्टर में काम कर पाएँगी, और अगर ये ईरान के सिविल न्यूक्लियर सेक्टर में काम करती तो उनके ऊपर अमेरिका की पेनाल्टी नहीं लगेगी। ईरान के जो बहुत बड़े आप कह लो न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं, तो वहाँ पे अब यूरोप की जितनी भी कंपनियाँ हैं वो जाके काम कर सकती हैं, चाइना की कंपनी जाके काम कर सकती है। जैसे आप देखो ईरान का एक बुशेहर न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, इसका जो अराक हैवी वाटर प्लांट है, या फिर जो तेहरान रिसर्च रिएक्टर है, यहाँ पे बहुत सा सिविल न्यूक्लियर एनर्जी काम चलता है। अब उस सिविल न्यूक्लियर एनर्जी वाले काम में जिसको पीसफुल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वहाँ पे दुनिया भर की फॉरेन कंपनीज जाके पहले काम करती थी। लेकिन जब ट्रंप ने ये बैन लगा दिया 2020 में, उसके बाद से काम बंद हो गया। बाइडेन ने यही अभी वेवर दिया है, इसको आप बोल सकते हो सिविल न्यूक वेवर, मतलब कि सिविलियन पर्पसेस के लिए न्यूक्लियर एनर्जी को डेवलप करना ईरान के अंदर, इसके लिए फॉरेन कंपनीज ईरान में इन्वेस्ट कर सकती हैं, जाके काम कर सकती हैं, और इसके लिए अमेरिकन सैंक्शंस नहीं लगेंगे। लेकिन ये पूरा आप कह लो वेवर नहीं है, अभी भी बहुत सारे आप कह लो इकोनॉमिक सैंक्शंस ईरान के ऊपर लगे हुए हैं। बाइडेन ने बोला है कि जब तक ईरान इस बात पे कमिटमेंट नहीं करेगा कि जो 2015 की joint comprehensive plan of action का कमिटमेंट है, इसको जब तक ईरान पूरी तरीके से नहीं मानेगा, हम सारे इकोनॉमिक सैंक्शंस ईरान के ऊपर से नहीं हटाएँगे।
कुछ एक्सपर्ट्स का तो ये तक बोलना है कि ये जो यूएस ने सिविल न्यूक वेवर दिया है ना, ये एक्चुअली में ईरान की जो प्रोग्रेस है टुवर्ड्स अ न्यूक्लियर वेपन, इसको हॉल्ट कर देगा। देखो, ईरान को एक बात पता चल गई है कि इंडिया जैसी कंट्री जिसको एक समय पे यूएस धमकाता था, इंडिया ने अपने न्यूक्लियर वेपन्स बना लिए, यूएस एक सेकंड तक, एक टाइम तक ही धमकी दे पाया, उसके बाद यूएस शांत पड़ गया। ईरान को पता है कि अगर हम न्यूक्लियर वेपन बना लेते हैं तो यूएस को हमारे सामने झुकना पड़ेगा। यूएस पहले रोकना चाहता है। बाइडेन ने जब ये सिविल न्यूक वेवर दिया ना ईरान को, तो बहुत सारे लोग बाइडेन को क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि भाई तुम सिविल न्यूक वेवर क्यों दे रहे हो ईरान को, ईरान के ऊपर मैक्सिमम प्रेशर पॉलिसी को फॉलो करो। लेकिन जो बाइडेन भी यहाँ पे प्रैक्टिकली चल रहे हैं, उनको पता है कि थोड़े कंसेशंस तो देने पड़ेंगे ना ईरान को भरोसा दिलाने के लिए कि हाँ भाई हम सीरियस इकोनॉमिक सैंक्शंस हटाने के लिए। अब यहाँ पे देखना यह है कि ईरान और यूएस निगोशिएटर्स वियना में क्या बात करते हैं। अगर वियना में डील सेट हो जाती है तो कल की डेट में हो सकता है कि भाई जेसीपीओए फिर से आ जाए, ओवरऑल ईरान अपने न्यूक्लियर डेवलपमेंट को हॉल्ट कर दे। लेकिन बैक ऑफ द स्टेज क्या चल रहा है हमको पता नहीं है। हो सकता है चाइना ने जो 400 बिलियन डॉलर ईरान में खत्म करने को बोला है अगले 15 सालों में, हो सकता है बैक एंड से जी जिनपिंग ने ईरान को प्रॉमिस कर दिया हो कि जैसे हमने पाकिस्तान को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी दी थी तुमको भी दे देंगे न्यूक्लियर वेपन की टेक्नोलॉजी, तो तुम इस यूएस के चक्कर में ना पड़ो। चाइना कुछ भी कर सकता है, बहुत अनप्रेडिक्टेबल नेशन है वो। एक समय ऐसा था कि चाइना ने पाकिस्तान को न्यूक्लियर वेपन दिए, यूएस को पता था, लेकिन इंडिया की ताकत को दबाने के लिए यूएस कुछ नहीं बोला। तो अगर चाइना पाकिस्तान को न्यूक्लियर वेपन की टेक्नोलॉजी दे सकता है तो ईरान को भी दे सकता है, क्योंकि इस समय पे यूएस कॉमन दुश्मन है ईरान और चाइना का। तो हम कह नहीं सकते कि किसी प्रकार की डील होगी इस joint comprehensive plan of action को लेके यूएस और ईरान के बीच में। Let's see क्या होता है। अभी के लिए जो सिविल न्यूक्लियर वेवर दिया गया है, इसके चलते फॉरेन कंपनीज ईरान के अंदर जाके सिविल न्यूक्लियर प्रोजेक्ट्स में पार्टिसिपेट कर सकती हैं, उनके ऊपर सैंक्शन नहीं लगेंगे। बट टोटल इकोनॉमिक सैंक्शंस अभी भी ईरान के ऊपर से नहीं हटाए गए। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। माउंट एवरेस्ट मेल्ट हो रहा है ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। देखिए, माउंट एवरेस्ट की हाईएस्ट पीक के पास एक glacier है जिसका नाम है South col glacier. ये South col glacier पिछले 25 सालों में चौवन मीटर की थिकनेस खो चुका है। चौवन मीटर की जो बर्फ है, चौवन मीटर चौड़ी बर्फ यहाँ पे पिघल चुकी है। ये जो South col glacier है ये 7906 मीटर की ऊंचाई पे बहुत तेजी से थिन हो रहा है। इसकी वजह क्या है? तो स्ट्रॉन्ग विंड्स और वार्मिंग टेम्परेचर्स की वजह से ये पिघल रहा है। तो आप कह सकते हो कि 2000 सालों में जो इस पर्टिकुलर माउंट एवरेस्ट के ऊपर इस glacier में जो आइस जमी थी वो 1990 से लेकर 2020 के बीच में पिघल गई। बहुत जगहों पे तो स्नो पैक इस हद तक पिघल गया है। देखो glacier क्या है, माउंट एवरेस्ट क्या है, अंदर चट्टान है रॉक की, उसके ऊपर बर्फ जमा हो गई है। अब जैसे जैसे बर्फ पिघलेगी वैसे वैसे चट्टान का सिरा बाहर आएगा और चट्टान काली होती है। अगर ये चट्टान का काला सिरा सन की रेस के एक्सपोजर में आ गया तो ये चट्टान बहुत ज्यादा स्नो को, वो सन की रेस को एब्जॉर्ब करेगी, ठीक है ना।
समझिए, स्नो सन की रेस को एब्जॉर्ब नहीं करती, रिफ्लेक्ट कर देती है। ब्लैक सरफेस सन की रेस को एब्जॉर्ब करती है। इसीलिए आपने घर में सुना होगा आपकी मदर को कहते हुए कि भाई गर्मी के समय पे भारी कपड़े, ठीक है ना, कह रहे हो काले रंग के कपड़े मत पहनो, हल्के रंग के कपड़े पहनो, क्योंकि काले रंग के कपड़े सूरज की किरणों को सोखते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। तो जितना ज्यादा स्नो कवर इन माउंटेन्स के ऊपर से हटेगा उतना ही माउंटेन की चट्टानों की ब्लैक सरफेस एक्सपोज होगी, और ये ब्लैक सरफेस एक्सपोज हुई तो और सन की रेस को एब्जॉर्ब करेगी, जो बची कुची बर्फ है वो भी पिघल जाएगी। तो ये एक बड़ा ही डिस्टर्बिंग क्लाइमेटिक पैटर्न या फिर कह लीजिए जियो, अ, ज्योग्राफिकल इवेंट हमें सामने नजर आ रहा है, ठीक है। तो ऊपर होता है स्नो कवर, नीचे होती है ब्लैक आइस। ब्लैक आइस मतलब कि जो चट्टान के बहुत पास है, अगर ब्लैक आइस एक्सपोज हो गई तो भाई जो ग्लोबल वार्मिंग के चलते बर्फ पिघलने का रेट है ये और तेज हो जाएगा, और अगर ये और तेज हो गया तो कल की डेट में ऐसा भी एक कंडीशन आ सकती है कि चट्टानों के ऊपर, माउंटेन्स के ऊपर हिमालयाज में इतनी बर्फ ही ना बचे कि वो नदियों को पानी प्रोवाइड कर सके। हमारे सामने जो नदियाँ दिख रही हैं आपको, गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्रा, इसमें पानी कहाँ से आ रहा है? इन्हीं glacier से आ रहा है। और अगर ये glacier ही पिघल गए तो पानी की कमी पड़ जाएगी आगे आने वाले समय में। और हिमालय से निकलने वाली नदियों के पानी के ऊपर पूरे इंडिया, पूरे पाकिस्तान, पूरे Nepal, Bhutan, China, Kazakhstan, Central Asia, इन सब की कंट्रीज डिपेंडेंट हैं। ये नदियों का पानी कहाँ से आ रहा है? तो ये जो पूरे के पूरे हिमालयाज हैं और पामीर नॉटर आसपास के पहाड़ों से ही, उसके glacier से ही ये पानी आपका निकल रहा है। तो ये न्यूज किस कंटेक्स्ट में थी कि भाई हिमालय, ये सॉरी माउंट एवरेस्ट के ऊपर ये जो South col glacier है ये पिघल रहा है। कितना पिघला है? तो 25 साल में चौवन मीटर थिकनेस की बर्फ यहाँ पे ओवरऑल पिघल चुकी है। जो बर्फ पिछले 2000 सालों में बनी थी वो पिछले 25 से 30 सालों में यहाँ पे पिघल चुकी है। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है एवरेस्ट का समिट। एक और बात यहाँ पे बताई जा रही है, जितना ज्यादा यहाँ पे स्नो कवर पिघलेगा ना, उतना ही जो लोग एवरेस्ट चढ़ने में इंटरेस्टेड रहते हैं उनके लिए मुश्किल होगी, क्योंकि जो एवरेस्ट के ऊपर चढ़ रहा है अगर तो वो स्नो के ऊपर चलता है तो थोड़ी आसानी है, लेकिन अगर बेयर चट्टान आ गई उसके ऊपर चढ़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये भी बात यहां बताई गई है। जीएस पेपर थ्री क्लाइमेट चेंज में न्यूज आपको काम आएगी। फिर रिसेंटली एक एनुअल सर्वे हुआ है Chilka lake का। ये Chilka lake का एनुअल सर्वे क्या होता है इसको समझने की हम लोग कोशिश करते हैं। देखिए, Chilka lake डेवलपमेंट अथॉरिटी ने रिसेंटली ये एनुअल सर्वे कंडक्ट करवाया Chilka lake में, और इस सर्वे में फ्लोरा फौना के बारे में बात की गई है। हमारे देश में जितनी भी सी ग्रास है उसकी 33% लगभग वन थर्ड सी ग्रास पाई जाती है Chilka lake में। सी ग्रास क्या होता है? अंडर वाटर प्लांट्स होते हैं। ओके, ये जो सी ग्रास है इसकी पाँच स्पेशीज विटनेस की गई Chilka lake में। एक तो Halophila beccarii, Halophila ovate, Halophila ovalis, Halodule pinophilia और Halodule universalis. Okay, I am sorry if my pronunciation is wrong, but ठीक है, काम भर का प्रोनाउंसिएशन है। तो ये जो सी ग्रास वेजिटेशन है ये सब एक सौ बहत्तर स्क्वायर किलोमीटर में पाई गई। इंडिया में जितने भी सी ग्रासेस हैं उसका 33% यहाँ पाया गया। और सी ग्रास पाया जाना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सी ग्रास एक बहुत जबरदस्त बायो इंडिकेटर है। एक एक्वेटिक इकोसिस्टम में जितनी ज्यादा सी ग्रास होगी मतलब उतना ज्यादा वाटर प्योरिफिकेशन। ये सी ग्रास पानी के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड खींच लेता है। आपको पता है ओशंस और पानी अपने अंदर कार्बन डाइऑक्साइड खींचते हैं, और पानी के कार्बन डाइऑक्साइड को अगर भी कोई प्लांट नीचे खींच लेता है तो पानी उतना ही साफ होगा। तो जितने ज्यादा सी ग्रास मतलब पानी उतना साफ है, पानी की क्लैरिटी उतनी अच्छी है, पानी की हेल्थ उतनी अच्छी है, वाटर न्यूट्रिएंट्स उस पानी में ज्यादा नहीं है, उस पानी में फिश भी अप्रोप्रिएट अमाउंट में होंगी। तो जितनी ज्यादा सी ग्रास मतलब उस पानी का इकोसिस्टम उतना ही प्योर है, उतना ही अच्छा है, ठीक है ना। और चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी को भी इसका क्रेडिट मिलना चाहिए, क्योंकि ये जो सी ग्रास कवर है ये अपने आप नहीं बढ़ा है। चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बहुत सारे कंजर्वेशन एफर्ट्स चलाए हैं। इलीगल प्रॉन की जो खेती होती है Chilka lake में, उसको यहाँ पे बंद किया गया है। इरावड़ी डॉल्फिन्स इंडेंजर्ड स्पेशीज को यहाँ पे बचाने के लिए आप कह लो बहुत सारे स्टेप्स लिए गए। 150 इरावड़ी डॉल्फिन्स लगभग ऐसा कहा जाता है कि Chilka lake की रामभा बे में पाए जाते हैं। फिर Chilka lake में साढ़े दस लाख, ten point five lakh water birds मिली हैं। 75 स्पेशीज वाटर बर्ड्स की यहाँ पे पाई जाती है नलाबाला सेंचुरी में। नलाबाला सेंचुरी आप कह लो कि Chilka lake का ही एक पार्ट है। Okay, total number of birds इस नलाबाला सेंचुरी में है two lakh eighty six thousand nine hundred and twenty nine. दो हजार ग्रेटर फ्लेमिंगोज यहाँ पे रिपोर्ट की गई हैं। फेरोजिनस डक्स भी यहाँ पे रिपोर्ट की गई हैं। यूरेशियन ऑटर्स यहाँ पे स्पॉट किए गए हैं। इस प्रकार के जानवर यहाँ पे मिले हैं। Chilka lake एशिया की सबसे बड़ी और दुनिया का सेकंड नंबर का सबसे बड़ा लेगून है। 1981 में Chilka lake को पहला Indian wetland of international importance कहा गया था रामसर कन्वेंशन के अंदर। जो मेजर अट्रैक्शन है Chilka lake के अंदर वो है इरावड़ी डॉल्फिन्स, जो कि पाई जाती हैं सतापड़ा आइलैंड के पास। जो सबसे बड़ा आइलैंड है यहाँ पे वो है Nalabana island, forest of the reed, 16 square kilometre का है। इसको 1987 में बर्ड सेंचुरी बोला गया था। मैंने बताया यहाँ पे दो लाख छियासी हजार बर्ड्स पाई जाती हैं। ओके, और कलीजाई टेम्पल भी पाया जाता है Chilka lake के एक आइलैंड के ऊपर। Chilka lake में हजारों किलोमीटर दूर से बर्ड्स आती हैं, कैस्पियन सी से, लेक बैकाल से, अरल सी से, रिमोट पार्ट्स ऑफ रशिया से, किर्गीज स्टेपीज ऑफ मंगोलिया से, सेंट्रल और South East Asia, Ladakh, Himalaya, हर जगह से चिल्का लेक्स में बर्ड्स आके विजिट करती हैं। ठीक है भाई, तो ये ओवरऑल एनालिसिस था आज की न्यूज का। I hope आपको मजा आया हो। कंजर्वेशन और एनवायरनमेंट में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ वीडियो को शेयर करें इंगेजमेंट के लिए, और ज्वाइन बटन दबा सकें तो जरूर दबाएं।